हेलो बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर फिर से businomics में। आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर लेकर के आए हैं, जो हमारे कॉमर्स का, बिजनेस स्टडीज़ का एक बहुत ही क्रूशियल चैप्टर है, जिसका नाम है FINANCIAL Management. अब आप किसी भी लेवल पे हो, चाहे आप क्लास ट्वेल्थ में हो, चाहे आप ग्रेजुएशन में हो, ये चैप्टर कोर चैप्टर है और इसके कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें हम आज बेसिक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को कवर करेंगे और इस चीज़ का अगर आपको पीडीएफ चाहिए, इस पूरे चैप्टर का पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल हमारा businomics के नाम से, उसको ज्वाइन करिए, वहाँ पे मैं पीडीएफ शेयर करूँगा और आप वहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप इसको स्टडी आउट कर सकते हैं। अब बेसिकली आप समझिए FINANCIAL Management. अब ये FINANCIAL Management होता क्या है? देखिए, हर कंपनी को बिजनेस रन करने के लिए, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, जिसको हम बोलते हैं फाइनेंस। अब ये पैसा कंपनी रेज कहाँ से करती है? कंपनी के पास अगर आप देखेंगे तो अगर आप बड़ी कंपनी चला रहे हैं, ठीक है, तो ये पैसा या तो शेयर होल्डर से रेज करा जाएगा या तो डिबेंचर होल्डर से। अगर कोई छोटा मोटा बिजनेस है, जैसे जनरल स्टोर है या ब्यूटी पार्लर है, तो उस केस में आप जो है भाई खुद का पैसा लगा सकते हैं, क्योंकि वहाँ ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेकिन जब कंपनी बहुत बड़ी होती है, कंपनी में 200-400 करोड़ का कैपिटल लगता है, तो उस केस में ओनर अपना पैसा नहीं लगाता है और वो मार्केट से पैसा उठाता है। तो अगर आप सबसे पहले फाइनेंस समझें तो फाइनेंस का मतलब होता है कंपनी के लिए, कंपनी को जो पैसों की ज़रूरत है बिजनेस चलाने के लिए, वो कहाँ से रेज करा जाए। तो दो ही मेजर सोर्स हैं जो चैप्टर में हम आगे स्टडी करेंगे। एक आपका शेयर होल्डर होता है, ठीक है, शेयर कंपनी अपने मार्केट में शेयर इशू कर सकती है, लोग उस शेयर को खरीदेंगे, कंपनी के पास पैसा आ जाएगा, ठीक है। और जो लोग शेयर को खरीदते हैं उनको हम शेयर होल्डर्स बोलते हैं और वो कंपनी के ओनर कहलाते हैं। इतना आप बिल्कुल दिमाग में रखिए। दूसरा डिबेंचर होल्डर्स होते हैं, ठीक है। डिबेंचर होल्डर्स अगर आप देखेंगे, कंपनी बॉन्ड वगैरह इशू कर देती है, तो जो लोग बॉन्ड वगैरह खरीदते हैं वो डिबेंचर होल्डर हो गए, ठीक है। फर्क इतना ये होता है कि शेयर होल्डर जो होते हैं वो कंपनी की लायबिलिटी नहीं होते हैं, क्योंकि वो ओनर्स होते हैं। अगर आप किसी कंपनी के शेयर खरीदते हो आज, तो आप उतने पर्टिकुलर अमाउंट के एक तरीके से ओनर बन जाओगे। कंपनी को प्रॉफिट होगा तो कंपनी आपको डिविडेंड देगी, लेकिन अगर कंपनी को प्रॉफिट नहीं होगा तो आपको कुछ भी नहीं देगी, ठीक है। अब शेयर होल्डर्स में भी दो कैटेगरी होती है, एक प्रेफरेंशियल होता है, एक इक्विटी होता है। उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा, बस खाली आप इतना समझिए कि कब कहाँ से पैसा रेस करना है, ठीक है। यही FINANCIAL Management होता है और ये काम के लिए कंपनी हमेशा एक फाइनेंस मैनेजर को अपॉइंट करती है और ये finance manager time to time ये डिसीजन लेता रहता है कि कब उसे इक्विटी से पैसा रेज करना है, कब उसे डिबेंचर से रेज करना है। तो कुल मिलाकर के आप इन शॉर्ट इतना समझिए, अगर कंपनी की लाइबिलिटी ज़्यादा है, है ना, कंपनी के पास अगर बाउंडेशन ज़्यादा है, पैसों की कमी है, तो उस केस में बोला यह जाता है कि भाई वो इक्विटी से रेज करे, क्योंकि इक्विटी उसकी लाइबिलिटी रेज नहीं करती। इक्विटी में क्या है, अगर आपने शेयर होल्डर से पैसा रेज करा, अगर आपको प्रॉफिट हुआ तो उनको डिविडेंड दीजिए, प्रॉफिट नहीं हुआ तो डिविडेंड नहीं देना पड़ेगा। लेकिन दूसरे केस में अगर आप देखेंगे, अगर आप डिबेंचर से रेज करेंगे तो वहाँ आपकी लाइबिलिटी रहेगी, क्योंकि डिबेंचर होल्डर्स को हम इंटरेस्ट पे करते हैं और वो फिक्स होता है, वो पे करना ही करना पड़ता है। कंपनी अगर बंद होने के कगार पे भी आ जाएगी, वाइंडिंग अप होने लगेगा, तो भी हमें अगर आप देखेंगे अपने पर्सनल एसेट सेल करके हम पे करेंगे, लेकिन पहले डिबेंचर होल्डर को पे करेंगे। तो बस इन्हीं दोनों चीज़ों पे ही हमें पूरे चैप्टर को स्टडी करना है कि हम कब पैसा फाइनेंस मैनेजर जो हमारी कंपनी का है, कब पैसा शेयर होल्डर से रेज करे और कब पैसा वो इक्विटी डिबेंचर होल्डर से रेज करे। शेयर होल्डर्स को हम लोग ओनर्स फंड बोलते हैं क्योंकि वो ओनर होते हैं, और डिबेंचर होल्डर हमारे अगर आप देखेंगे तो एक तरीके से बोरोवर्स फंड बोलते हैं क्योंकि वो हमारी लाइबिलिटी होती है, उनको हमें पे करना है। अब बात आती है, देखिए जो सबसे पहला क्वेश्चन राइज होता है कि बिजनेस फाइनेंस क्या होता है। तो बिजनेस फाइनेंस का मतलब होता है कंपनी की डे टू डे एक्टिविटीज़ को रन करने के लिए जिन पैसों की ज़रूरत पड़ती है उसको हम बोलते हैं बिजनेस फाइनेंस। देखिए डेफिनेशन भी लिखी हुई है, money required for carrying out business activities. तो बिजनेस एक्टिविटीज़ को चलाने के लिए जिन पैसों की ज़रूरत पड़ती है उसको हम बोलते हैं बिजनेस फाइनेंस। अब नीड फॉर बिजनेस फाइनेंस, किसी भी कंपनी को बिजनेस फाइनेंस की ज़रूरत क्यों पड़ेगी, आप खुद ही सोचिए। पहले मैंने बताया कंपनी को स्टार्ट और स्टैब्लिश करने के लिए, देखिए पहला लिखा हुआ to start and establish business, दूसरा to run day to day activities of a business. ठीक है, अब बिजनेस की डे टू डे एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए भी हमें फाइनेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो बस आपको इतना शॉर्ट में याद रखना है कि money required for carrying out business activities, वो बिजनेस फाइनेंस हो गया। दो पर्पस के लिए ज़रूरत होती है, पहला बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, स्टैब्लिश करने के लिए, और बिजनेस की day to day activities. Day to day activities में अगर आप देखेंगे तो एम्प्लॉयज़ को सैलरी देने के लिए, एम्प्लॉयज़ के रिफ्रेशमेंट के लिए, इंश्योरेंस अगर आपने लिया है तो इंश्योरेंस पे करने के लिए, रेंट देने के लिए, इन सब खर्चों के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है फाइनेंस की। तो इसीलिए कंपनी क्या करती है, पैसा रेज करती है। ठीक है, तो ये बिजनेस फाइनेंस हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो FINANCIALManagement दिया हुआ है। देखिए FINANCIALManagement के बारे में अगर हम बात करेंगे तो FINANCIALManagement क्या होता है, तो FINANCIALManagement अगर आप देखेंगे तो जो पैसा हम पब्लिक से रेज कर रहे हैं, ठीक है, उसको प्रॉपर तरीके से मैनेज करना, क्योंकि अगर हम उसको सही तरीके से मैनेज नहीं करेंगे, सही जगह इन्वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, तो हम उनको प्रॉफिट का पार्ट, या अगर शेयर होल्डर है तो उनको डिविडेंड नहीं दे पाएंगे, और अगर इक्विटी, अगर आपके डिबेंचर होल्डर है तो उनको इंटरेस्ट पे नहीं कर पाएंगे। अगर उनका पैसा हम सही जगह इन्वेस्ट नहीं करेंगे और पैसा डूब जाता है तो कंपनी की इमेज मार्केट में डाउन हो जाएगी। तो इसीलिए FINANCIALManagement का मतलब ही होता है कि जो पैसा हम पब्लिक से रेज कर रहे हैं उसको सही तरीके से मैनेज करना, ठीक है, जिससे कि हम उससे प्रॉपर रिटर्न जनरेट कर सकें और जिनसे पैसा हमने रेज करा है, चाहे इक्विटी है होल्डर्स हैं चाहे डिबेंचर होल्डर्स हैं, उनको टाइमली पेमेंट कर सकें। तो ये काम करता कौन है, ये काम अगर आप देखेंगे तो फाइनेंस मैनेजर करता है। अब इसमें डेफिनेशन में आप तीन चीज़ें आपको पकड़नी है। देखिए बोला गया है FINANCIALManagement के बारे में अगर आप देखेंगे तो बोला गया है it is concerned with management of flow of funds, और तीन डिसीजन इन्वॉल्व करता है। पहला है प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड, दूसरा है investment of fund in long term and short term assets, and तीसरा है distribution of earning to the owners. ठीक है, तो पहला हम अगर आप देखेंगे प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड्स, कहाँ से पैसा हम रेज करें, पैसा कहाँ लगाएं, जो पैसा हमने रेज करा है पब्लिक का या डिबेंचर होल्डर से या ओनर होल्डर से जो पैसा हमने रेज करा है उसको हम कहाँ इन्वेस्ट करें, लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करें, शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करें, और उससे जो पैसा प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं उसको हम ओनर्स के बीच में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करें। ओनर्स कौन हुआ यहाँ पे, अगर आप शेयर होल्डर से रेज कर रहे हैं तो शेयर होल्डर्स ओनर्स, ओनर्स हो गए, उनको आप डिविडेंड दोगे, या डिबेंचर होल्डर से रेज कर रहे हैं तो उनको इंटरेस्ट दोगे, ठीक है। तो ये FINANCIALManagement में तीन वर्ड है, तो प्रोक्योरमेंट, इन्वेस्टमेंट एंड डिस्ट्रीब्यूशन, ये आपको ध्यान रखने हैं। इसके बाद अगर आप नेक्स्ट देखेंगे तो रोल ऑफ FINANCIALManagement दिया हुआ है। तो रोल ऑफ FINANCIALManagement में अगर आप देखेंगे तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बोली कि FINANCIALManagement का रोल क्यों क्या है, या FINANCIALManagement हमारी किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को कैसे मदद करता है। सबसे पहला तो आप देखेंगे हमारा FINANCIALManagement ये आइडेंटिफाई करने में मदद करता है कि किसी भी कंपनी के पास कितना फिक्स एसेट है। तो आप ये समझ लीजिए अगर कंपनी बहुत बड़े स्केल पे काम कर रही है तो बट ऑब्वियस सी बात है उसको फिक्स एसेट की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी, ठीक है। अब आपका बिजनेस ऑल अक्रॉस इंडिया है तो मान लेते हैं आपके पास ज़्यादा फिक्स एसेट की रिक्वायरमेंट होगी, तो ये हमें FINANCIALManagement के थ्रू ही पता चलता है कि कंपनी को कितने फिक्स एसेट रेस करने हैं। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो दूसरा है quantum of current asset. Current asset किस लिए काम आता है, हमेशा ध्यान रखिए करंट एसेट कंपनी की ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को मीट करने के काम आता है, कंपनी के day to day business activities में जो खर्चे आते हैं उनको मीट करने के काम आता है। तो भैया जितना बड़ा बिजनेस होगा आपका, ठीक है, जितना आपको फिक्स एसेट की रिक्वायरमेंट होगी उतनी ही ज़्यादा आपको कहीं ना कहीं करंट एसेट्स की रिक्वायरमेंट भी होगी। और ये सब हमारा FINANCIALManagement का ही पार्ट है, क्योंकि हमें इनको सही तरीके से मैनेज करना पड़ता है, करंट एसेट्स हो चाहे फिक्स एसेट्स हो, ठीक है। तो ये अगर आप देखेंगे तो इन सारी चीज़ों में हमारा FINANCIALManagement क्या करता है, हमारी हेल्प करता है। तीसरा अगर आप देखोगे तो बोला जा रहा है amount of long term and short term financing, ठीक है। तो ये भी इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आप देखोगे हमारा, अ, जो FINANCIALManagement है इस बात को डिसाइड करने के लिए कि कंपनी जो पैसा रेस कर रही है वो लॉन्ग टर्म के लिए रेस करे या शॉर्ट टर्म के लिए रेस करे, तो ये FINANCIALManagement का ही पार्ट है। क्योंकि अगर आप गलती से ज़्यादा पैसा रेस कर लोगे, ज़्यादा आप इक्विटी से रेस कर लोगे या डिबेंचर, डिबेंचर से अगर रेस कर लोगे तो भैया ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और फंड का हमें सही तरीके से यूटिलाइजेशन भी करना है, क्योंकि हमें इंटरेस्ट पे करना है डिबेंचर होल्डर्स को और इक्विटी को कहीं ना कहीं डिविडेंड पे करना है। तो यहाँ पे भी फाइनेंस मैनेजर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है और फाइनेंस मैनेजर इस बात का ध्यान रखता है कि जो पैसा हम रेस कर रहे हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूरत में है हमारी कि शॉर्ट टर्म के लिए, तो ये भी डिसीजन हमारा FINANCIALManagement के अंदर आ जाता है। तीसरा अगर आप देखेंगे जो पैसा रेस कर रहे हैं, चौथा देखिए जो बोला गया है, ठीक है, उसका ब्रेकअप डेट में कि इक्विटी में, कि हम कितना पोर्शन डेट से रेस करें कितना पोर्शन इक्विटी से रेस करें, ये डिसाइड करने में भी हमारा FINANCIALManagement बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और ये FINANCIALManagement कहने का मतलब ये सारे डिसीजन मेकर जो है, ये सारे जो डिसीजन मेकिंग है वो finance manager of the company लेता है, ठीक है। मेजरली फाइनेंस मैनेजर में सीए ही अपॉइंट होते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कुछ टॉप रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट से करे हुए लोग जिन्होंने एमबीए करा है वो भी वहाँ पे अपॉइंट होते हैं, ठीक है। तो ये चार चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, ये हमारा रोल ऑफ FINANCIALManagement के अंदर आ जाता है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट जो पढ़ने वाले हैं, अगर आप देखेंगे तो नेक्स्ट हमारा जो है यहाँ पे वो है फाइनेंशियल डिसीजन। फाइनेंशियल डिसीजन जब भी पढ़ा जाएगा तो फाइनेंशियल डिसीजन जो है तीन पार्ट में डिवाइड होता है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, ठीक है। अगर आप सीबीएसई के हो या आईएससी के हो या किसी भी यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स के लिए जा रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे आपको ये क्वेश्चन कई बार मिलेगा। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन, दूसरा है फाइनेंसिंग डिसीजन, तीसरा है डिविडेंड डिसीजन। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो भी डिसीजन हम लेते हैं वो ये लेते हैं कि जो पैसा हम पब्लिक से रेज कर रहे हैं उसको हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें या शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करें या किस प्रोजेक्ट में हम पैसा पब्लिक का लगाएं। क्योंकि अगर मान लेते हैं डिबेंचर होल्डर से रेज कर रहे हैं तो वहाँ आपने गारंटी करी हुई है कि आपको इंटरेस्ट पे करना है, ठीक है। तो जब इंटरेस्ट पे करने की गारंटी करी हुई है तो आपको ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है जहां से कम से कम रिटर्न आपके पास ज़्यादा आ सके जितना आपने गारंटी करी है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट देखिए, अब सिंपली बोला गया है इन्वेस्टमेंट डिसीजन में क्या हम ध्यान देते हैं। डिसीजन आप देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन में लिखा लिखा हुआ है deciding investment of fund in long term and short term assets, ठीक है। तो यहाँ पे हम किस बात पे ध्यान रख रहे हैं, हम ध्यान रख रहे हैं अगर आप देखेंगे तो कि हम शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करें या लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करें। दूसरा अगर आप देखेंगे फाइनेंसिंग डिसीजन है। फाइनेंसिंग डिसीजन में फाइनेंस मैनेजर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ फाइनेंसिंग डिसीजन में फाइनेंस मैनेजर जो है ये डिसाइड करता है कि जो पैसा हम रेज कर रहे हैं उसमें डेट का पोर्शन कितना है और इक्विटी का पोर्शन कितना है। अगर कंपनी जो है फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग है, उसके पास लगातार कैश फ्लो आता है, तो कंपनी जो है डेट से भी रेस कर सकती है क्योंकि वहाँ लाइबिलिटी थोड़ी ज़्यादा होती है। और अगर कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग नहीं है तो ऐसा माना जाता है अगर स्ट्रांग नहीं है तो कंपनी को इक्विटी को ही प्रेफर करना चाहिए। तो ये डेट और इक्विटी का रेशियो कितना होगा, जितना जो पैसा हम रेस कर रहे हैं पब्लिक से, ये हमारा फाइनेंसिंग डिसीजन के अंदर हम डिसाइड करते हैं। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो डिविडेंड डिसीजन आ जाता है। तो डिविडेंड डिसीजन में अगर आप देखेंगे तो कंपनी ये डिसाइड करती है या फाइनेंस मैनेजर ये डिसाइड करता है कि कब कंपनी को ज़्यादा डिविडेंड डिक्लेयर करना है और कब कंपनी को कम डिविडेंड डिक्लेयर करना है। बस इसके कुछ फैक्टर्स दिए गए हैं चैप्टर के अंदर, बस वो हमें अच्छे तरीके से पढ़ लेने हैं, ठीक है। अब इसके बाद अगर आप आगे देखेंगे तो आगे सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए इन्वेस्टमेंट डिसीजन। इन्वेस्टमेंट डिसीजन क्या होता है? It is concerned with investment of it is concerned with investment of firms fund in different asset. तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन के अंदर हम इस बात को डिसाइड करते हैं कि कंपनी का जो पैसा हमने रेज करा है, जो पब्लिक से पैसा रेज करा है, उसको हम किस तरीके के इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट करें कि वो शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट हो या लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट हो। अब अगर देखिए दो चीज़ें दी गई हैं, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए जा रहे हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए जा रहे हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं कैपिटल बजटिंग। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कैपिटल बजटिंग वर्ड, बच्चों को पता ही नहीं होता है कई बार। तो कैपिटल बजटिंग का मतलब होता है कि जो हम डिसीजन ले रहे हैं वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए ले रहे हैं, ठीक है, ठीक है। These decision relate to decision taken to investment in fixed assets, ठीक है। तो अगर हम फिक्स्ड एसेट्स के फिक्स्ड एसेट में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं या लॉन्ग टर्म के लिए जा रहे हैं इन्वेस्ट करने के लिए, तो आपका जो डिसीजन होगा वो कैपिटल बजटिंग डिसीजन कहलाएगा।
ठीक है। इसी तरीके से अगर आप शॉर्ट टर्म डिसीजन मेकिंग में जा रहे हो तो शॉर्ट टर्म डिसीजन मेकिंग अगर आप देखेंगे तो आपका वो कहलाता है वर्किंग कैपिटल। तो शॉर्ट टर्म जो है आपका वर्किंग कैपिटल कहलाएगा। तो अगर आप शॉर्ट टर्म डिसीजन मेकिंग में जा रहे हो तो that is known as the working capital. ठीक है, अब वर्किंग कैपिटल में जो हम इन्वेस्टमेंट करते हैं वो हमेशा करंट एसेट्स में करते हैं। ठीक है, लॉन्ग टर्म में जो कर रहे हैं, कैपिटल बजटिंग में जो कर रहे हैं तो वो फिक्स एसेट में कर रहे थे। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। अब इसके कई सारे एग्जाम्पल्स हैं करंट एसेट्स के, वो आप सभी को पता होंगे। अब देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो है factors affecting capital budgeting decision. Factors affecting capital budgeting decision में अगर आप देखेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे जो दिया गया है, पहला, किसी अगर हम पैसा जब इन्वेस्ट करेंगे, जो पैसा हमने शेयर होल्डर से रेज करा है या डिबेंचर होल्डर से रेज करा है, ठीक है, क्योंकि हमें उनको रिटर्न भी देना है, तो हम उनके पैसे को इन्वेस्ट करते समय इस बात का बहुत ध्यान रखेंगे कि जिस भी प्रोजेक्ट में उनका पैसा हम लगा रहे हैं वो एटलीस्ट इतना तो रिटर्न हमें जनरेट करके दे कि हम उनका पैसा पे कर पाएँ और कुछ प्रॉफिट भी जनरेट कर पाएँ। अगर वो हमें रिटर्न ही कम जनरेट करके देगा तो हम खुद लॉस में चले जाएँगे और उनका पैसा भी सही से पे नहीं कर पाएँगे। तो जब हम किस कैपिटल बजटिंग या लॉन्ग टर्म डिसीजन लेंगे तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि cash flow of the project, cash flow of the project ये बताता है कि हमें ऐसा प्रोजेक्ट चूज करना है जहां पे लगातार कुछ ना कुछ हमें रिटर्न जनरेट होता हो और एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम के बाद हमें प्रिंसिपल के साथ साथ एक अच्छी खासी मैच्योरिटी अमाउंट भी मिल जाए, जिससे कि हम अपने डिबेंचर होल्डर्स का या इक्विटी होल्डर्स का, इक्विटी होल्डर्स को टाइम पे डिविडेंड दे पाएँ और डिबेंचर होल्डर्स को टाइम पे इंटरेस्ट के साथ उनका प्रिंसिपल लौटा पाएँ। तो cash flow of the project यही बताता है कि जब भी हम किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करेंगे लंबे समय के लिए तो ये इस बात का ध्यान देंगे कि रेगुलर कुछ इनकम जनरेट होती रहे और एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम के बाद हमें principal, principal along with the interest return हो जाए। दूसरा अगर आप देखेंगे तो रेट ऑफ रिटर्न बोला गया है। देखिए रेट ऑफ रिटर्न ये बताता है कि जब भी हम किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करेंगे तो हम इस बात की श्योरिटी देखेंगे, इस बात को देखेंगे कि रिटर्न अच्छा हो, साथ ही साथ रिस्क फ्री हो। मतलब अगर आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगा देंगे पब्लिक का जहां पे पैसा डूबने के चांसेस ज़्यादा हैं और रिटर्न भी हाई है, तो इस ये बहुत रिस्की काम होगा। मान लेते हैं पैसा डूब गया पब्लिक का जो आपने डिबेंचर होल्डर से रेस कराया, तो आपको अपने पर्सनल एसेट्स बेच करके पैसे पे करने पड़ेंगे। तो इसीलिए रेट ऑफ रिटर्न में यही साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपको हमेशा उसी प्रोजेक्ट में पैसा इन्वेस्ट करना है जहां पे प्रिंसिपल की गारंटी हो और रिटर्न भी थोड़े ठीक-ठाक बेटर तरीके से मिल रहे हो। ठीक है, तीसरा अगर आप देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया, खाली ऊपर के दो पॉइंट के बेसिस पे ही हम इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। तो इन्वेस्टमेंट करते समय अगर आप देखेंगे तो हम इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया में ये भी देखेंगे कि जिस प्रोजेक्ट में हम पैसा लगा रहे हैं पब्लिक का, उस प्रोजेक्ट में किस तरीके की टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, उसका पास्ट परफॉर्मेंस कैसा है, फ्यूचर गोल कैसा है, इन सारी चीज़ों को एनालाइज करने के बाद ही हम पब्लिक का या जो पैसा रेस करा है हमने डिबेंचर से या इक्विटी से वो इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है, तो आंख बंद करके किसी प्रोजेक्ट में पैसा नहीं लगाना है, क्योंकि एक बार अगर आपने, अ, डिबेंचर होल्डर्स का या इक्विटी होल्डर्स का, अ, पैसा डुबवा दिया, ठीक है, या पैसा उनका लॉस में चला गया, तो वो फ्यूचर में कभी आपकी कंपनी पे बिलीव नहीं, बिलीव नहीं करेंगे। ठीक है, तो इसलिए इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया में अगर आप देखेंगे तो साफ-साफ ये बात बोली गई है कि सिंपली आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि हम पैसा जो है खाली दो चीज़ों को देख करके नहीं, कैश फ्लो और रेट ऑफ रिटर्न को देख करके ही नहीं डिसाइड करेंगे कि कहाँ इन्वेस्ट करना है, हम बहुत सारे फैक्टर्स पे फोकस करेंगे। अभी जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे वो था कैपिटल बजटिंग डिसीजन, तो उसके फैक्टर्स आपको पूरी तरीके से समझ में आ गए होंगे, होप सो अगर आपने सही तरीके से सुना होगा। अब जो हम लोग सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे वो है फाइनेंसिंग डिसीजन और डिविडेंड डिसीजन, और उसके अलावा कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिसमें factors affecting working capital, factors affecting fix capital, इनको डिस्कस करेंगे और ये इंपॉर्टेंट पोर्शन है चैप्टर के। और इसी के बाद आप देखेंगे तो सेलेक्टेड पोर्शंस जो हैं वो कवर अप हो जाएंगे, और अगर कुछ बचेगा तो थर्ड पार्ट में लेकर के आएंगे, अदरवाइज़ आप इतना प्रिपेयर कर लेंगे तो सारा बेसिक थ्योरेटिकल पार्ट आपके लिए बिल्कुल क्लियर आउट हो जाएगा, क्योंकि हम डिफरेंट चीज़ों के फैक्टर्स को भी कवर अप करेंगे। तो ये हमारा जो था पहला पोर्शन था, होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जो businomics के नाम से है, उसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। Thank you so much, keep watching, keep sharing the videos and please do like, और हमेशा साथ ऐसे बनाए रखिए, सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे, and please hit the bell icon. Thank you so much.